C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। नवीं कक्षा के लिए उर्दू की सहायक पाठ्यपुस्तक गुलजार उर्दू भाग एक।
पेश है नवीं जमात के लिए उर्दू की मुआविन दरसी किताब गुलजार उर्दू।
अब प्रस्तुत है गुलजार उर्दू भाग एक का बारहवां पाठ।
Ismaeel Merathi, सफ़ा तैंतीस। तारुफ़ शायर Ismaeel Merathi, पैदाइश 1844, इंतकाल 1917। मोहम्मद इस्माइल नाम इस्माइल तखल्लुस था। मेरठ में पैदा हुए। उस दौर के रिवाज के मुताबिक उन्होंने इब्तिदाई तालीम घर पर मुकम्मल की। मेरठ के एक आलिम रहीम बेग से फ़ारसी ज़बान की आला तालीम हासिल की। अंग्रेज़ी ज़बान में भी महारत हासिल करके इंजीनियरिंग का कोर्स पास किया। कौम के बच्चों की तालीम में दिलचस्पी की वजह से उन्होंने मुअल्लिमी का पेशा इख्तियार किया। अपने अहद के अहम शायरों मसलन हाली और शिबली की तरह मौलवी Ismaeel Merathi ने भी अपनी शायरी को बड़ों और बच्चों दोनों के लिए तालीम व तरबियत का ज़रिया बनाया और दरसी किताबें भी लिखीं। उन्होंने सादा और सलीस ज़बान में उर्दू सिखाने के साथ इन किताबों में अखलाक़ी मौज़ूआत को इस खूबी से शामिल किया कि पढ़ने वाले तालीम के साथ साथ तरबियत के ज़ेवर से भी आरास्ता हो सकें। Ismaeel Merathi ने ऐसी कई नज़में लिखी हैं जो सिर्फ बच्चों के लिए हैं और हर अहद में उनकी मानवियत और इफादियत बरकरार रही है। Ismaeel Merathi का कलाम कुल्लियात इस्माइल के नाम से शाये हो चुका है। सफ़ा चौंतीस। नज़्म गो शायर Ismaeel Merathi की नज़्म Kiye Jao koshish.
अब पेश है Ismaeel Merathi की नज्म Kiye Jao koshish. दुकान बंद करके रहा बैठ जो, तो दी उसने बिल्कुल ही लुटिया डुबो। दुकान बंद करके रहा बैठ जो, तो दी उसने बिल्कुल ही लुटिया डुबो। न बैठो कभी छोड़कर काम को, तवक्को तो है खैर जो हो सो हो। Kiye Jao koshish मेरे दोस्तों।
जो पत्थर पे पानी पड़े मुत्तसिल, तो बेशुबा घिस जाए पत्थर की सिल। जो पत्थर पे पानी पड़े मुत्तसिल, तो बेशुबा घिस जाए पत्थर की सिल। रहोगे अगर तुम यूँ ही मुस्तकिल, तो एक दिन नतीजा भी जाएगा मिल। Kiye Jao koshish मेरे दोस्तों, Kiye Jao koshish मेरे दोस्तों। ये माना कि मुश्किल बहुत है सबक, बुरा है मगर इज़्तिराब और क़लक़। ये माना कि मुश्किल बहुत है सबक, बुरा है मगर इज़्तिराब और क़लक़। दोबारा पढ़ो, फिर पढ़ो हर वरक़, पढ़े जाओ जब तक है बाकी रमक। दोबारा पढ़ो, फिर पढ़ो हर वरक़, पढ़े जाओ जब तक है बाकी रमक। Kiye Jao koshish मेरे दोस्तों, Kiye Jao koshish मेरे दोस्तों। अगर ताक में तुमने रख दी किताब, तो क्या दोगे कल इम्तिहान में जवाब। अगर ताक में तुमने रख दी किताब, तो क्या दोगे कल इम्तिहान में जवाब। ना पढ़ने से बेहतर है पढ़ना जनाब, कि हो जाओगे एक दिन कामयाब। न पढ़ने से बेहतर है पढ़ना जनाब, कि हो जाओगे एक दिन कामयाब। Kiye Jao koshish मेरे दोस्तों, Kiye Jao koshish मेरे दोस्तों। न तुम हिचकिचाओ न हरगिज़ डरो, जहाँ तक बने काम पूरा करो। न तुम हिचकिचाओ न हरगिज़ डरो, जहाँ तक बने काम पूरा करो। मशक्कत उठाओ मुसीबत भरो, तलब में जियो जुस्तजू में मरो। मशक्कत उठाओ मुसीबत भरो, तलब में जियो जुस्तजू में मरो। Kiye Jao koshish मेरे दोस्तों, Kiye Jao koshish मेरे दोस्तों। जो बाजी में सबकत न ले जाओ तुम, खबरदार हरगिज़ न घबराओ तुम। जो बाजी में सबकत न ले जाओ तुम, खबरदार हरगिज़ न घबराओ तुम। न ठिठको न झिझको न पछताओ तुम, ज़रा सब्र को काम फरमाओ तुम। न ठिठको न झिझको न पछताओ तुम, ज़रा सब्र को काम फरमाओ तुम। Kiye Jao koshish मेरे दोस्तों, Kiye Jao koshish मेरे दोस्तों।
सफ़ा पैंतीस।
मुकाबिल में खम ठोक कर आऊँ हाँ, पछड़ने से डरते नहीं पहलवां। करो पास तुम सब्र का इम्तहां, ना जाएगी मेहनत कभी रायगां। करो पास तुम सब्र का इम्तहां, ना जाएगी मेहनत कभी रायगां। Kiye Jao koshish मेरे दोस्तों, Kiye Jao koshish मेरे दोस्तों। ज़ियाँ में भी है फ़ायदा कुछ न कुछ, तुम्हें मिल रहेगा सिला कुछ न कुछ। ज़ियाँ में भी है फ़ायदा कुछ न कुछ, तुम्हें मिल रहेगा सिला कुछ न कुछ। हर एक दर्द की है दवा कुछ न कुछ, कभी तो लगेगा पता कुछ न कुछ। हर एक दर्द की है दवा कुछ न कुछ, कभी तो लगेगा पता कुछ न कुछ। Kiye Jao koshish मेरे दोस्तों, Kiye Jao koshish मेरे दोस्तों। तरद्दुद को आने न दो अपने पास, है बेहुदा खौफ और बेजा हरास। तरद्दुद को आने न दो अपने पास, है बेहुदा खौफ और बेजा हरास। रखो दिल को मजबूत कायम हवास, कभी कामयाबी की छोड़ो ना आस। रखो दिल को मजबूत कायम हवास, कभी कामयाबी की छोड़ो ना आस। Kiye Jao koshish मेरे दोस्तों, Kiye Jao koshish मेरे दोस्तों। Ismaeel Merathi.
मश्क। सवालों के जवाब लिखिए। सवाल नंबर एक,
तवक्को तो है खैर जो हो सो हो। नज़्म के पहले बंद के इस मिसरे में शायर क्या बात कहना चाहता है?
सवाल नंबर दो,
नज़्म के मरकज़ी ख़याल पर रोशनी डालिए।
सवाल नंबर तीन।
आखिरी बंद का मतलब लिखिए।
इसी के साथ ये सबक खत्म हुआ।
गुलजार उर्दू भाग एक का बारहवां पाठ यहाँ समाप्त हुआ। इसके बाद पाठ तेरह आता है। प्रस्तुति C I E T N C E R T.